नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका डिफेंस अफेर्स में तो दोस्तों आज भारत का रक्षा बजट पेश हुआ है और इस बार का रक्षा बजट बहुत ही जादा ही स्पेशल हुआ है और भारते गोर्मेंट की तरफ से डिफेंस के सेक्टर में डिफेंस लवर को एक बनाती है और इन हतियारों की research and development के लिए कोर्मेंट की तरफ से पैसा दिया जाता है लेकिन आज भारतिय सरकार की तरफ से ये decision लिया गया है कि अब जितना भी पैसा research and development में सरकारी कमपनियों को दिया जाता था अब उसमें 25% की कटोती होने वाली है और ये 25% भारत की private कमपन को मिलने वाला है और इस 25% की मदद से आने वाले time में भारत में नई नई private कमपनिया खड़ी होने वाली है और इससे आने वाले time में भारत को बहुत ही ज़ाधा boost मिलने वाला है क्योंकि ये बात आप सभी काफी अच्छे से जानते होंगे कि अमेरिका में जितने भी बड़े बड़े और घातक हतियार बनाए जाते हैं उन्हें अमेरिका की बोईंग और लोकिट मार्टिन बनाती है और ये दोनों भी प्राइवेट कमपनी हैं और अब भारत की तरफ से ये डिसीजन लिया गया है कि हम भारत में ही लोकिट मार्टिन और बोईंग जैसी कमपनियों को खड़ा करेंगे जिससे आने वाले टाइम में भारत की नई नई प्राइवेट कमपनियां तेजी से हतियार बना सकेंगी और दोस्तों ये बात आप सभी काफी अच्चे से जानते हैं कि भारत अपनी जरूरतों के दिक्तर हतियारों को विदेशी कमपनियों से खरीदता है और अब भारत की तरफ से ये डिसीजन लिया गया है कि जितने भी हतियार अब हम विदेशी कमपनियों से खरीदेंगे उन हतियारों में करीब 68% समान भारतिये लगा होगा यानि कि अगर अब भारत 1000 करोड रूपिये के दिसी विदेश से हतियार लेगा तो उसका 680 करोड रूपिया भारत की कमपनियों को मिलने वाला है क्योंकि अब विदेशी कमपनियों को भारतिये कमपनियों के साथ मिलकर हतियार बनाने होंगे और दोस्तों ये बात आप सभी काफी अच्छे से जानते हैं कि पिछले साल भारतिय सेना का रक्षा बजट 66 billion dollar था जिसे पिछले साल 4% बढ़ा दिया गया था लेकिन इस बार भारत की तरफ से अपने रक्षा बजट को 70.2 billion dollar कर दिया गया है और इस बार के रक्षा बजट में भारतिय गोर्मेंट ने तीनों ही सेनाओं के रक्षा बजट को करीब 9% बढ़ा दिया है और दोस्तों उपसे करीब 20 दिन पहले ये भी खबर निकल कर सामने आ रही थी कि भारत की तरफ से इस रक्षा बजट को करीब 80 billion dollar किया जाना है लेकि इस बार भारतिय गोर्मेंट की तरफ से एसा नहीं किया गया है क्योंकि अब गोर्मेंट की तरफ से ये decision लिया गया है कि हम अपने education sector को और भी जादा मजबूत करेंगे इसी के साथ साथ ये भी decision लिया गया है कि अब गाउं में सरकारी स्कूलों में भी digital तरीके से study कराई जाएगी जिससे आने वाले टाइम में गाउं के बच्चे भी अच्छे से पढ़ पाएंगे Thanks for watching this video. Have a good day!